Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की जो रेसिपी है वह एट प्लस मंथ बच्चों के लिए एक परफेक्ट Dinner Recipe है, क्योंकि यह रेसिपी जिस इंग्रेडिएंट से बनाई है वह बच्चों को अच्छी नींद दिलाने और उनके मूड को अच्छा रखने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही यह बच्चों के Weight gain में भी हेल्प करती है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए 200 ग्राम के करीब कद्दू लिया है। यह हरा कद्दू है, आप चाहे किसी भी तरह या कलर का कद्दू ले सकते हैं। इस रेसिपी में हमें बीजों की ज़रूरत नहीं है तो हम इसके बीज निकाल देंगे और अब इसका छिलका भी निकाल देंगे। छिलका इसका थोड़ा हार्ड होता है तो उसे बड़े ही सावधानी से निकालें। छील कर इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं करने हैं। अब एक कुकर लिया है, इसमें एक चम्मच के करीब घी ऐड करेंगे। इसमें दो डेट्स या छुआरा को छोटा-छोटा काट कर ऐड करेंगे। पाँच से छः किशमिश ऐड करेंगे। अब इनको एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। जैसे ही यह भुन जाएगी, इसमें कटा हुआ पंपकिन या सीताफल ऐड करेंगे। दो चम्मच के करीब धुला हुआ चावल ऐड करेंगे और इन सबको एक मिनट के लिए पकाएँगे। जैसे ही यह भुन जाएगी, इसमें डेढ़ सौ एम एल या आधा गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे इन सबको अच्छे से और कुकर का ढक्कन लगाकर चार सीटी आने तक पकाएँगे। चार सीटी आ चुकी हैं, इसका प्रेशर रिलीज कर देंगे और चेक कर लेंगे कि अच्छे से पक गए हैं या नहीं। अगर पक गए हैं तो एक स्पून या मैशर की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि कोई बड़ा टुकड़ा ना बचे। जैसे ही ये अच्छे से मैश हो जाएगा, इसमें 100 एम एल के करीब दूध ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें एक छोटा चम्मच ड्राई फ्रूट का पाउडर ऐड करेंगे। चुटकी भर दालचीनी का पाउडर ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे अच्छे से और एक बॉयल आने तक पकाएँगे। उसके बाद गैस को बंद कर दें। अगर आप फार्मूला मिल्क का यूज़ कर रहे हैं तो आप चावल और कद्दू को मैश करने के बाद गैस बंद कर दें और उसमें फार्मूला मिल्क ऐड करें।
और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट पाउडर ऐड करके बच्चे को दें। देख सकते हैं यह थोड़ा सा थिक हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी को बच्चे की एज के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। अगर बच्चा टू प्लस ईयर का है तो ऐसे ही दें, अगर छोटा है तो ग्राइंड कर लें।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।